So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Tejas के बारे में, because अभी Cabinet Committee ऑफ सिक्योरिटी ने डिसीजन लिया है कि Tejas को बनाने के लिए डील साइन की है HAL के साथ। HAL means Hindustan Aeronautical Limited. तो उसको ये प्रोजेक्ट दिया है 48,000 करोड़ रुपए का। सो 48,000 करोड़ में ये HAL ये Tejas एयरक्राफ्ट को बनाएगा। सो ये पूरा न्यूज़ है, तो इस न्यूज़ को हम इस वीडियो में देखेंगे पूरे बारीकी से। सो ये कटआउट है, बाकी ट्विटर का भी है, तो इसमें रक्षा मंत्रालय जो RMO रक्षा मंत्रालय ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, तो उसमें उन्होंने हिंदी में बोला है कि अब सरकार ने देश में डिफेंस सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए 83 Tejas विमान की मैन्युफैक्चरिंग का ऑर्डर HAL को दिया है और इस निर्णय में देश के करीब 50,000 नए रोजगार के अवसर पैदा होंगे। ये रक्षा मंत्री डिफेंस मिनिस्टर जो राजनाथ सिंह हैं उन्होंने ये बोला है। सो इससे मतलब एक तो इंडिया को 83 Tejas विमान मिलेंगे और जो मैन्युफैक्चरिंग है तो इससे जो मेक इन इंडिया का जो इनिशिएटिव है वो इसमें और ज़्यादा बूस्ट मिलेगा, और उसके अलावा जो रोजगार है तो इसमें एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा इंडिया में, तो ये इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा भी है। और प्लस ये जो एयरक्राफ्ट जो बनाए जाएंगे वो इंडिया मेड इन इंडिया होंगे, सो मतलब इंडिया में मैन्युफैक्चर होंगे, तो वो जो आत्मनिर्भर भारत का जो वो था इनिशिएटिव, इससे और ज़्यादा इसको मतलब बूस्ट मिलेगा। इसके अलावा जो Cabinet Committee ने जो 40,000 का, तो इसमें ये कटआउट है न्यूज़ आर्टिकल, तो इसमें ये लिखा है so decision taken by the meeting cabinet committee on security, जो कि चेयर करते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, और इसमें मेंबर है डिफेंस मिनिस्टर जो राजनाथ सिंह है। So cabinet committee on security उसके बारे में भी इसमें देखेंगे। सो आप UPSC library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। सो जैसा कि न्यूज़ में था कि ये जो decision cabinet committee on security के द्वारा लिया गया है, जिसको हेड या चेयर करते हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह इसमें मेंबर है। सो उन्होंने इस डील को बोला कि ये जो डील होगी वो एक गेम चेंजर की तरह साबित होगी for self reliance in defence manufacturing in India. मतलब डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में इंडिया को जो सेल्फ रिलायंस जो बनना, जो आत्मनिर्भर जो बनना, उसके लिए ये गेम चेंजर साबित हो। Because अगर ये ठीक से हो जाता तो आगे और भी फ्यूचर में इंडिया ऐसे काफ़ी सारे एयरक्राफ्ट अपने यहाँ बनाएगा, तो इससे जो आत्मनिर्भर भारत का जो सपना था वो और पूरा होगा। प्लस अगर इंडिया ऐसे एयरक्राफ्ट बनाने लगा तो एक्सपोर्ट जो डिफेंस एक्सपोर्ट जो है हमारा वो और ज़्यादा इंक्रीज होगा, और प्लस जो जो हम बाकी अदर्स जो नेशन पर जो डिपेंड रहते हैं कि जो डिफेंस प्रोक्योरमेंट करना है, तो वो थोड़ा डिक्रीज होगा। Because जब हम खुद अपने जो एयरक्राफ्ट बनाने लगेंगे, मैन्युफैक्चरिंग करने लगेंगे, तो उससे जो डिफेंस का जो इम्पोर्ट जो बिल जो आता है वो कम होगा। तो इससे जो हम पे जो फाइनेंशियल जो बर्डन होता है वो थोड़ा और कम होगा। तो ये काफ़ी सारे इस वजह से इसको बोला है कि एज ए गेम चेंजर की तरह साबित होगा। सो इसके अलावा जो Tejas जो प्रोग्राम था, it also act as a catalyst for the transforming Indian aerospace manufacturing ecosystem into vibrant and self sustaining one. So जो Tejas जो प्रोग्राम है, इस Tejas जो प्रोग्राम के तहत ही सारे Tejas जो एयरक्राफ्ट बनाए जाए। तो एक्चुअली इसके इसी वजह से जो इंडियन का जो एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम है वो पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। सो इसमें ये पूरी तरह से ये कहा गया। सो Tejas प्रोग्राम के बारे में अगर पढ़ें तो ये LAC, जिसमें LCA बोला, जिसको लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट इसके अंदर आते हैं। सो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो होते हैं वो इस प्रोग्राम के जो स्टार्ट किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 1984 में किया था, when they establish aeronautical development agency. तो इस एजेंसी को उन्होंने डेवलप इस्टेब्लिश किया था ताकि वो LCA programme को हैंडल कर सके, मैनेज कर सकें। इसके अलावा it replace the ageing, मतलब ये जो Tejas प्रोग्राम बनाया गया, जो इसमें Tejas एयरक्राफ्ट बनाया, वो इसे मेनली इसका ऑब्जेक्ट था कि MiG-21 fighter plane है उसको रिप्लेस करना है। Because ये जो MiG-21 fighter plane है वो उनको ना अपना उनको ना वो फ्लाइंग कॉफिन की तरह मतलब बोला जाता है, because इनका जो क्रैश है वो काफ़ी ज़्यादा होता था। ये तो Tejas का फोटो है। सो ये जो फ्लाइंग कॉफिन मतलब जो MiG-21 है उनका क्रैशिंग का जो न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा बार बार सामने आती है। लाइक जैसे एक ये न्यूज़ आर्टिकल कट आउट है तो उसमें लिखा है कि अभी की न्यूज़ है। सो ये 5 जनवरी 2021 का न्यूज़ है, तो इसमें लिखा है कि MiG-21 crash in Rajasthan pilot safe. तो ऐसे काफ़ी सारे इंसिडेंट इन पास्ट में हमें देखने को मिले हैं, because इसी वजह से इसका नाम flying coffin, so flying coffin मतलब उड़ता हुआ ताबूत इसको बोला गया है। सो ये ऐसा इसकी पिक्चर है, तो ये ऐसा दिखता है। तो because ये काफ़ी ज़्यादा पुरानी टेक्नोलॉजी है तो इसको हैंडल करना भी, उसको संभालना भी मुश्किल है। सो इसका जो इसको जो रिप्लेस करेगा वो है ये Tejas. सो ये फाइटर जेट इसको रिप्लेस करेगा। तो इस पर ही 48,000 करोड़ का दिया गया है HAL को। तो इस चीज़ को आप याद रखना, या तो ये अमाउंट पूछा जाएगा, या ये HAL पूछा जाएगा, या कैबिनेट कमेटी ऑफ सिक्योरिटी ये पूछा जाएगा। तो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इसके अलावा और देखा जाए, ये जो Tejas वाला जो प्रोग्राम है, जो Tejas एयरक्राफ्ट है, वो एकदम लाइटेस्ट है, स्मॉलेस्ट है, tailless multi role supersonic fighter है। सुपरसोनिक मीन्स ये स्पीड मतलब जो और सो जो मतलब जो आवाज़ की जो गति जो होती है, मूवमेंट हो, उसकी स्पीड से ये उड़ता है, तो इस वजह से इसको सुपरसोनिक बोला जाता है in its class. Design to इसको mostly carry range to of air to air और एयर टू सरफेस मिसाइल जो होती हैं उनको कैरी करके ये ले सकता है। इसके अलावा एयर टू एयर जो रिफ्यूलिंग कैपेबिलिटी भी इसमें लाइक मतलब हवा में फ्लाइंग की कंडीशन में भी इसको एयर रिफ्यूलिंग कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी मैक्सिमम पेलोड कैपेसिटी है 4000 kg। सो 4000 किलो तक का ये वेट, ये पेलोड उसको कैरी कर सकता है। सो it's इसके अलावा it can attain the maximum speed of Mach 1.8। So जो आवाज़ की जो गति है तो मैक 1.8 की गति तो ये अचीव कर सकता है। इसी वजह से इसको सुपरसोनिक फाइटर भी बोला जाता है। तो इस पॉइंट्स को भी याद रखना है, ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Then इसके अलावा जो Tejas है उसमें जो हमारे जो IAF chief है उन्होंने बोला है कि जो Tejas है जो हमारा उसका जो वो मोर एडवांस है जो चाइना का, जो चाइना पाकिस्तान का जो है JF-17 fighter jets. सो ये जो JF-17 fighter jets है वो मोस्टली चाइना का है, बट ये अभी पाकिस्तान इसके साथ मिलके ये उसको और ज़्यादा इनहेंस कर मतलब बना रहा है। तो ये जो चाइना पाकिस्तान का JF-17 fighter jets है उससे कई ज़्यादा एडवांस है हमारा Tejas. तो ये IAF chief जिन्होंने उन्होंने बताया। सो because और ये इतना एडवांस क्यों है, because इसमें Tejas में मार्क जो MK-1A है वो इक्विप्ड है किस किस के साथ, active electronically scan array radar है इसमें। इसके अलावा बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल है। इसके अलावा electronic warfare suite, then air to air refuelling है। सो ये सब जो टेक्नोलॉजी है उसको जो चाइना के JF-17 उससे और ज़्यादा एडवांस बनाता है। इसके अलावा it would important platform to meet the operation requirement of the air chief. IAF जो इंडियन एयरफोर्स फोर्स है उसके जितने भी मीट हैं जो ऑपरेशन उनको मीट करता है। इसी चीज़ की वजह से, इन्हीं कारणों की वजह से इस Tejas को JF-17 से और ज़्यादा एडवांस कहा गया है। Then अब इसमें देखते हैं जो Cabinet Committee ऑन सिक्योरिटी इसका क्या रोल है, ये आखिर ये क्या है, because इसने जो डिसीजन लिया है, ये जो डिसीजन जो एग्री हुआ, जो HAL को जो प्रोजेक्ट मिला वो इसी के थ्रू मिला है। सो ये इसका मेनली ऑब्जेक्ट है कि मेजर डिसीजन इसमें लेते हैं, लाइक कौन से जो significant appointments issue of national security हो गया या defence expenditure of India. So इस पॉइंट को याद रखना, जो डिफेंस एक्सपेंडिचर जितने भी इंडिया में करने हैं वो ये कमेटी लेंगी, जो भी ये कमेटी के द्वारा ले जाएंगे इंडिया में। सो इसको चेयर करते हैं हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर। Then इसमें कुछ और भी हैं, लाइक और मेंबर भी हैं, like minister of external affairs, minister of home affairs, home minister या finance minister, then defence minister. So इसमें सभी तीनों मिनिस्ट्री या जितनी मिनिस्ट्री हैं उनका अलग अलग role, like external affairs minister हो गए। सो अगर किसी कंट्री से बाहर जो फॉरेन कंट्री है, अदर कंट्री से डील करनी है तो इसमें एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर आ जाते हैं, प्लस जो बजट भी देखना होता है तो उसमें फाइनेंस मिनिस्टर भी वर्क करती है, और प्लस जो डिफेंस मिनिस्टर है जो उसको और उसको कोऑर्डिनेट करता है। तो इसी वजह से इन सभी मिनिस्टर की जो रोल है इस कमेटी में ज़्यादा और काफ़ी क्रूशियल रोल प्ले करते हैं। इसी वजह से इस कमेटी में ये सभी मिनिस्टर इंक्लूड किए हैं और तो इसको चेयर करते हैं प्राइम मिनिस्टर। Then इसके अलावा और कुछ फैक्ट्स देखें तो कि जो अगर हमारी कंट्री के अलावा देखें, जो अभी जो हमारी कंट्री जो Tejas को जो मतलब मैन्युफैक्चरिंग करेगी, तो उसके बेसिस पे देखा जाए कि उसमें बोला गया है कि no country in the world makes aircraft that are completely manufacture in country। मतलब अभी ऐसी कोई भी कंट्री है जो कम्प्लीटली पूरे पार्ट्स या पूरा प्लेन खुद एक मतलब एक कंट्री में पूरा तरीके से मैन्युफैक्चरिंग किया जाए, लाइक ना ही कि even China does not, so वो चीज़ चाइना भी नहीं करते। So therefore the goal is to make as much as India as possible to so that we can be self reliant। मतलब ये गोल हमारा ये है कि इंडिया को इतना पॉसिबल, इतने को इतना संभव बनाना कि वो उस सेल्फ रिलायंट वाला जो हमारा आत्मनिर्भर वाला वो है इनिशिएटिव वो पूरा हो सके। इसी सो इसमें जो Tejas वाला जो इनिशिएटिव है, Tejas वाला प्रोग्राम है, वो इससे काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिलता है। इसके अलावा इसमें और फैक्ट्स देखा जाता है कि there are only 5 countries in the world which can make engines in the world। So ये जो इन फाइटर जेट्स के जो इंजन है वो वैसे पूरी कंट्री में 5 कंट्री हैं जो इनको बनाते हैं, लाइक पहली France, UK, Russia, China and America. ये 5 कंट्री हैं जो फाइटर जेट्स के इंजन बनाती हैं। तो इस चीज़ को अब याद रखना। और इसमें बोला है कि we should be one of the those countries too, so हम भी उस कंट्रीज़ की लिस्ट में होना चाहेंगे। तो इसी वजह से और इस अगर इस कंट्री में इंडिया आ जाती है तो जो आत्मनिर्भर वाला जो इनिशिएटिव है उसको बहुत ज़्यादा बूस्ट मिलेगा और इंडिया को किसी और कंट्री पर डिपेंड नहीं होना पड़ेगा इन डिफेंस सेक्टर या मैन्युफैक्चरिंग में या प्रोक्योरमेंट। Because अगर इंडिया खुद मैन्युफैक्चरिंग करने लगेगा तो उसका जो इम्पोर्ट जो बिल जो आता है डिफेंस में वो कई ज़्यादा कम होगा और जो एक्स्ट्रा जो पैसे जो खर्च होते हैं वो अलग किसी सेक्टर में या एजुकेशन या हेल्थ में उसको खर्च कर सकते हैं। सो ये चीज़ें आप याद रखना। सो आप UPSC library को सब्सक्राइब करते हैं तो please subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।